अगर आपने भी कोई चैनल शुरू किया है जिस पर आप किड्स रिलेटेड वीडियोज़ अपलोड कर रहे हो या फिर कार्टून एनिमेशन से रिलेटेड वीडियोज़ अपलोड कर रहे हो, ठीक है, तो हम किसी भी टॉपिक पे वीडियो बनाते हैं तो उस वीडियो को यूट्यूब पे रन कराने के लिए, यूट्यूब पे अच्छा ग्रो करने के लिए हर एक वीडियो का थंबनेल बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो आज की इस वीडियो में हम यही सीखने वाले हैं कि अपनी कार्टून वीडियो वाले चैनल के लिए किस तरीके से एक बेहतरीन सा थंबनेल क्रिएट करें जिससे लोग हमारी वीडियो पे क्लिक करें, हमारी वीडियोज़ को देखें। तो वो सब कुछ कैसे करना है इस सिंगल वीडियो में हम सीखने वाले हैं, तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा, ठीक है। तो देखिए, सबसे पहले बात करते हैं कि ये जो थंबनेल बनाने का जो पूरा प्रोसेस है वो हम किसी भी एप्लीकेशन में कर सकते हैं, लेकिन इस वीडियो में मैं आपको पिक्सल लैब के थ्रू बताऊंगा कि पिक्सल लैब में किस तरीके से इस थंबनेल को हम क्रिएट करेंगे। आप चाहो तो कैनवा का भी यूज कर सकते हो या फिर अगर आप किसी और भी अदर एप्लीकेशन का यूज करते हो तो उसका भी कर सकते हो, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन यहाँ पे मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा कि जो स्टेप्स मैं पिक्सल लैब में बताऊँगा उस तरह के स्टेप्स आप किसी भी एप्लीकेशन में कर सकते हो। यहाँ पे सबसे मेन बात यह है कि जो फॉर्मेट है बनाने का जो तरीका है वो समझना है। अगर वो तरीका आप समझ लेते हो तो आप किसी भी एप्लीकेशन में जा करके इस तरीके का थंबनेल क्रिएट कर लोगे, ठीक है। तो जब हम थंबनेल बनाएंगे अपने एनिमेशन वीडियो के लिए, अपने कार्टून वीडियो के लिए, तो हमें दो तीन बातों का ध्यान रखना होगा। वो कौन कौन सी बातें हैं मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहली बात कि जो हम थंबनेल बनाएंगे उसका जो बैकग्राउंड रखेंगे तो वो बैकग्राउंड आपकी जो स्टोरी है, आपकी जो कहानी है, उसी के अकॉर्डिंग रखेंगे। मान लीजिए कि आपकी जो एनिमेशन वाली वीडियो है, कार्टून वाली वीडियो है, उसमें से कोई एक वीडियो है जिसमें आपने कोई जंगल की कहानी बताई है, किसी भी तरीके की कहानी हो, शेर, बाघ, चीते, भालू, बंदर, किसी की भी स्टोरी हो, मतलब जंगल से रिलेटेड है, तो उस कहानी का बैकग्राउंड हम क्या रखेंगे, जंगल वाला बैकग्राउंड लगाएंगे वहाँ पर। लेकिन जंगल वाला बैकग्राउंड जो होगा वो भी एनिमेटेड होगा, ठीक है, एनिमेटेड बैकग्राउंड होगा। वो कैसे करेंगे, वो बैकग्राउंड कैसे डाउनलोड करेंगे, वो सब कुछ आगे मैं बताऊंगा। पहले पैटर्न समझ लो आप, ठीक है। तो बैकग्राउंड जंगल वाला हो गया। अब मान लीजिए कि कोई आपकी नेक्स्ट वीडियो जो आपने बनाई उसमें कोई गांव से रिलेटेड कहानी है, ठीक है, तो उसमें गांव से रिलेटेड बैकग्राउंड हम यूज करेंगे, ठीक है। यानी कि जिस तरीके की हमारी कहानी होगी उसी टाइप का हम बैकग्राउंड यूज करेंगे, ठीक है। अब बात करते हैं दूसरी चीज़ की, जो कि है कैरेक्टर्स, यानी कि हमारी जो कहानी है उस कहानी में जिस तरीके के कैरेक्टर्स होंगे। मान लीजिए कि आपने कोई कहानी बनाई है जिसमें हाथी और चूहे की कहानी है, तो उस थंबनेल पे हम हाथी और चूहे को लगाएंगे। या फिर अगर कोई कहानी है जिसमें किसी तरीके के जादुई खजाने के बारे में कहानी है, मतलब उससे रिलेटेड कोई स्टोरी है, तो उस तरीके का पिक्चर हम लगाएंगे, यानी कि सोना चांदी वाला जो पिक्चर होता है, घड़ा वाला, उस तरीके के पिक्चर हम लगाएंगे, ठीक है। तो ये बात आप समझ लो कि जो हमारी कहानी होगी उस कहानी में जिस तरीके के कैरेक्टर्स होंगे उसी तरीके के पिक्चर हम लगाएंगे अपने थंबनेल के ऊपर। और जो भी कैरेक्टर्स वाले पिक्चर लगाएंगे, यानी कि वो हाथी हो, घोड़ा हो, बंदर हो या फिर कोई इंसान हो, कि, किसी भी चीज़ की पिक्चर लगाएंगे तो उसका बैकग्राउंड हम रिमूव करके लगाएंगे, ठीक है। तो वो भी मैं इसी वीडियो में आगे आपको बताऊंगा कि कैसे करना है। ये दो चीज़ें हो गई। अब सबसे इंपॉर्टेंट जो तीसरी चीज़ है वो ये है, आप जो भी थंबनेल बनाओगे तो थंबनेल पे ज़्यादा कुछ नहीं लिखना है। आपकी जो कहानी है, जो स्टोरी का टाइटल है, शीर्षक है, वही लिखना है, उससे ज़्यादा कुछ लिखने की ज़रूरत नहीं है। और किसी किसी थंबनेल पे तो आप कुछ ना भी लिखो तब भी चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। बस उस पर कैरेक्टर्स जो होंगे, जिस चीज़ के बारे में आपकी कहानी है, जिस टॉपिक की आपकी स्टोरी है, उनकी पिक्चर्स अगर उस थंबनेल पे अच्छे तरीके से लगी है, बस वो भी परफेक्ट है, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है कि जब भी आप अपना थंबनेल क्रिएट करोगे एनिमेशन और कार्टून वीडियो के लिए, तो उसके टाइटल के लिए ज़्यादा कुछ नहीं लिखोगे। अगर चूहे और बंदर की कहानी है तो हम लिखेंगे चूहे और बंदर की कहानी, बस इससे ज़्यादा नहीं लिखेंगे। या फिर लिख देंगे चूहे और बंदर की दोस्ती। मतलब ये एक एग्जाम्पल दे करके मैं बता रहा हूँ, इसी तरीके से आपको चीज़ें करनी है, ठीक है। ये सारी चीज़ें हो गई। अब थंबनेल को क्रिएट कैसे करना है, तो चलिए मैं लेकर के चलता हूँ सीधे अपने मोबाइल के स्क्रीन पे और सब कुछ आपको स्टेप बाय स्टेप बताता हूँ। सबसे पहले क्या करना है कि अपने स्मार्टफोन में गूगल क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे सर्च बॉक्स में आएंगे तो सर्च बॉक्स में आपको क्या लिखना है, जिस तरह की आपकी स्टोरी है उसके लिए उस तरह का हम बैकग्राउंड डाउनलोड करेंगे। जैसे मेरी कोई स्टोरी है वो जंगल वाली है, तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पे, जंगल एनिमेटेड बैकग्राउंड, ठीक है। मैं क्या लिखूँगा, जंगल एनिमेटेड बैकग्राउंड किया, लिख करके हमने सर्च किया। अब यहाँ पे इमेज पे हम आएंगे। अब जैसे ही हम इमेज पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए बहुत सारे उस तरह के एनिमेटेड बैकग्राउंड्स आपको दिख रहे हैं। तो आपको जो सही लगे उनको डाउनलोड कर लेना आप, ठीक है, और अपने वीडियो में उन्हें आप यूज कर सकते हो डाउनलोड करने के बाद। जैसे मान लीजिए ये वाला मुझे अच्छा लगा, इस पर सिंपल से मैंने क्लिक किया। उसके बाद यहाँ पे अंगूठा से टैप करूँगा। अंगूठे से टैप करने के बाद यहाँ पे डाउनलोड इमेज पे क्लिक किया, फिर इस ब्लू बटन डाउनलोड पे क्लिक किया, हमारा वो बैकग्राउंड डाउनलोड हो गया, ठीक है। अब यहीं पर एक और चीज़ मैं आपको बताता हूँ। फिर से हम बैक आएंगे। बैक आने के बाद यहाँ पे ये जो सर्च बॉक्स है यहाँ पे हम टाइप करेंगे जो भी आपके कहानी में कैरेक्टर्स हैं उनके लिए उस तरह के पिक्चर्स डाउनलोड करेंगे। जैसे मेरी जो स्टोरी है इसमें कोई मंकी है, हम क्या लिखेंगे, मंकी, मंकी एनिमेटेड इमेज, ठीक है, एनिमेटेड इमेज। अब इसमें से जो भी आपके स्टोरी के अनुसार सही लगे उसको हम डाउनलोड कर लेंगे, उसको आपको डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। जैसे ये वाला है, इस पर हमने क्लिक किया, ये वाला मुझे लग रहा है कि हाँ ये मेरे स्टोरी के लिए बहुत ही अच्छा हुआ, इस पर हमने क्लिक किया, इसको भी हम इस तरीके से क्लिक करके डाउनलोड कर लेंगे, ठीक है। इसको डाउनलोड कर लिया हमने, ये हमारा डाउनलोड हो गया, ठीक है। अब बैक आएंगे। अब मान लीजिए कि मेरे स्टोरी में एक और कोई कैरेक्टर है, ठीक है, कोई और कैरेक्टर है, जैसे मंकी एक था, अब यहाँ पे मंकी के जगह पे मैं दूसरे कैरेक्टर का नाम यहाँ पे टाइप करता हूँ, जैसे एलिफेंट था, तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, एलिफेंट एनिमेटेड इमेज, ठीक है। अब देखिए एलिफेंट एनिमेटेड इमेज हमने सर्च किया तो बहुत सारे इमेज आ गए, तो इनमें से जो मुझे सही लगेगा मैं उसको डाउनलोड कर लूँगा अपनी वीडियो के अकॉर्डिंग। जैसे मुझे ये सही लग रहा है, इस पर हमने क्लिक किया। क्लिक करने के बाद क्या करेंगे, इस पर हम इस टैप करके डाउनलोड इमेज पे क्लिक किया, डाउनलोड कर लिया, ये भी डाउनलोड हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे हम सर्च बॉक्स में ऊपर आ गए, यहाँ पे सर्च बॉक्स में टाइप किया। अब यहाँ पे क्या लिखेंगे, बी जी, सिंपल से लिखेंगे बीजी। अब ये क्यों लिख रहे हैं हम, मैं आपको बताऊंगा आगे। बीजी लिखने के बाद स्क्रॉल करना आप, स्क्रॉल करने के बाद नीचे जो वेबसाइट मिलेगी स्लेजर डॉट कॉम, इस पर सिंपल से आप क्लिक करना। जो भी स्टेप्स मैं बता रहा हूँ ध्यान से देखिएगा, कोई आपको परेशानी नहीं होगी। उसके बाद यहाँ पे अपलोड इमेज पे क्लिक करेंगे। अपलोड इमेज पे क्लिक करने के बाद हमारे फ़ोन की गैलरी ओपन हो जाएगी। तो जो पिक्चर्स हमने डाउनलोड किया है उसका हम बैकग्राउंड रिमूव करेंगे। तो ये जो हमारा एलिफेंट था इस पर हमने क्लिक किया। एक बार में आप एक का ही रिमूव कर सकते हो। पहले हमने एलिफेंट को सिलेक्ट किया, then यहाँ पे डन पे क्लिक किया। अब देखिए उस एलिफेंट का बैकग्राउंड खत्म हो जाएगा। मैंने बैकग्राउंड जो था वाइट वो इरेज हो गया। डाउनलोड पे क्लिक करोगे आप, यहाँ पे फिर डाउनलोड पे ये इमेज डाउनलोड हो गया। अब अगेन हम क्या करेंगे, हमारा जो दूसरा पिक्चर है उसको भी हम इसी तरीके से यहाँ पे अपलोड इमेज पे हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद हमारा जो दूसरा पिक्चर था मंकी का, उसका भी बैकग्राउंड हम इरेज करेंगे। ठीक है, स्टेप्स ध्यान से समझना, आप आसानी से सब कुछ कर लोगे। आप यहाँ पे डन किया हमने, इसका भी बैकग्राउंड अब इरेज हो जाएगा। ठीक है, बैकग्राउंड इरेज हो गया। उसके बाद यहाँ पे मैं डाउनलोड बटन पे क्लिक करूँगा, डाउनलोड पे क्लिक करूँगा, ये भी डाउनलोड हो गया। अब हमारा काम लगभग कंप्लीट है। उसके बाद हम क्या करेंगे, सिंपल से पिक्सल लैब ओपन करेंगे अपने फ़ोन के अंदर, और पिक्सल लैब आपको प्ले स्टोर में बिल्कुल ही फ्री में मिल जाएगा। ठीक है, तो जब आप इसको ओपन करोगे तो इस तरीके से सरफेस दिखता है। तो इस टेक्स्ट को सिलेक्ट करके यहाँ पे डिलीट का बटन रहता है, ओके करके डिलीट कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे दिखेगा नीचे, यहाँ पे क्लिक करेंगे लास्ट वाले ऑप्शन पे, इमेज साइज पे क्लिक करेंगे, कस्टम पे क्लिक करेंगे और youtube thumbnail सेलेक्ट करेंगे, then okay. अब इधर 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 से इधर स्क्रॉल करेंगे, फ्रॉम गैलरी पे क्लिक करेंगे। फ्रॉम गैलरी पे क्लिक करने के बाद जो बैकग्राउंड हमने डाउनलोड किया था अपने थंबनेल के लिए, वो बैकग्राउंड लगाएंगे। तो हमने ये बैकग्राउंड डाउनलोड किया था, बैकग्राउंड को हमने सेलेक्ट किया, यहाँ पे टिक मार्क कर दिया, बैकग्राउंड हमारा यहाँ पे लग चुका है। ठीक है, अब सिंपल से दोनों कैरेक्टर्स यहाँ पे ऐड करेंगे, एलिफेंट और मंकी। तो प्लस पे क्लिक किया, फ्रॉम गैलरी पे, उसके बाद पहला हम एलिफेंट सेलेक्ट करते हैं, then tick mark. अब ये जो एलिफेंट है इसका साइज बड़ा है, तो इस तरीके से स्क्रॉल करके आप इसको छोटा कर सकते हो, जितना चाहो उतना छोटा या बड़ा कर सकते हो। और इसको मैंने यहाँ पे लगा दिया, जैसे देखिए यहाँ पे मैंने इसको लगा दिया ये एलिफेंट को, या फिर इसको थोड़ा सा और बड़ा कर लेता हूँ। इसको मैंने इधर एक साइड लगा दिया, हमारा एलिफेंट यहाँ पे लग गया। अब इसके बगल में हम क्या लगाएंगे, मंकी को। ठीक है, तो प्लस पे क्लिक किया, फ्रॉम गैलरी पे क्लिक किया, मंकी को सिलेक्ट किया, यहाँ पे टिक मार्क किया, मंकी हमारा आ गया। अब इधर इसको इस तरीके से करेंगे, यहाँ पे ऐसे करके। अगर आप चाहो तो इस तरीके से भी अपना थंबनेल लगा सकते हो, यानी कि इस पे देखिए मैंने अभी तक कुछ लिखा नहीं है, तो एक तरीके से ये भी हमारा थंबनेल क्रिएट हो चुका है। ऐसे भी करके आप डायरेक्ट लगा सकते हो, बिना कुछ लिखे भी, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप चाहो तो लिख भी सकते हो। इसको हम थोड़ा सा इधर कर देते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे प्लस पे क्लिक करेंगे, टेक्स्ट लेंगे, यहाँ पे टेक्स्ट बॉक्स में डबल क्लिक करेंगे और यहाँ पे क्या लिखेंगे, बंदर और हाथी की कहानी।
तो हमने लिखा हिंदी में बंदर। हिंदी लिखने के लिए आपको प्ले स्टोर से देश हिंदी कीबोर्ड डाउनलोड करना होगा, तब आप हिंदी लिख सकते हो। बंदर और हाथी की कहानी हमने लिख दी, देन ओके. अब ये देखिए यहाँ पे ये बंदर और हाथी की कहानी यहाँ पे दिख रहा है आपको, और ये नहीं पता चल रहा होगा, इसलिए हम ए पे क्लिक करेंगे और इधर स्क्रॉल करेंगे। स्क्रॉल करने के बाद आते जाएंगे इधर और यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है स्ट्रोक का, इसको क्लिक करना, इनेबल कर देना, फिर टिक मार्क, फिर शैडो को क्लिक करना, इनेबल कर देना, फिर टिक मार्क। अब इधर स्क्रॉल करके हम आएंगे, ठीक है। अब यहाँ पे ए बी का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे, ये वाला हम फॉन्ट सेलेक्ट करेंगे तो हमारा जो टेक्स्ट है वो बोल्ड हो जाएगा। देन उसके बाद ओके, ये देखिए बंदर और हाथी की कहानी सिंपल यहाँ पे आ गया। अब इस टेक्स्ट को आप जहाँ पे चाहो वहाँ पे आप लगा सकते हो। जैसे इसको मैं यहाँ पे चाहूँ तो यहाँ पे लगा सकता हूँ। और ये जो ए है इसको सेलेक्ट करके इधर आप करोगे तो यहाँ पे टेक्स्ट साइज है, इसको क्लिक किया हमने, अब प्लस करेंगे, प्लस जैसे जैसे करेंगे ये टेक्स्ट बढ़ते जाएगा, मतलब बड़ा होते जाएगा। तो इसको हम यहाँ पे लगा रहे हैं, यहाँ पे हमने लगा दिया। और अगर मैं इसको यहाँ पे भी छोड़ दूँ इस तरीके से यहाँ पे, तो हमारा मतलब लगभग ये कंप्लीट हो चुका है ये थंबनेल, ठीक है। अब जैसे मंकी का साइज़ थोड़ा सा बड़ा है तो इसको मैं थोड़ा सा और छोटा करता हूँ ताकि हमारा टेक्स्ट सही से लग सके। अब मान लीजिए कि इसमें कोई और कैरेक्टर होता तो हम उसको यहाँ पे ऐड कर लेते हैं, ठीक है, या फिर इसको हम इधर उधर कर लेते हैं। तो जो भी चाहो आप कर सकते हो। अब मान लीजिए कि इस तरीके से हमारा एक थंबनेल रेडी है। अगर ये टेक्स्ट आपको प्रॉब्लम कर रहा है तो इस टेक्स्ट को हम और चाहें तो स्मॉल कर लेंगे, ठीक है, कि यहाँ पे बीच में हट जाए। अब हमारा एकदम से थंबनेल पूरे तरीके से कंप्लीट है, बंदर और हाथी की कहानी हो गई। अब इसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद सेव एज इमेज पे क्लिक करेंगे, उसके बाद यहाँ पे सेव टू गैलरी, हमारा थंबनेल कंप्लीट हो गया।
तो अब आप भी सीख चुके हो कि अपने कार्टून और एनिमेशन वीडियोज़ के लिए थंबनेल किस तरीके से क्रिएट करना है। तो नेक्स्ट टाइम से यही तरीका यूज कीजिएगा और अपने थंबनेल को क्रिएट कीजिएगा, ठीक है। और अगर आपके कोई सवाल रह जा रहे होंगे तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ लीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना मत भूलिएगा। हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो मिलते हैं इसी तरीके किसी और इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। Thanks for watching.